लाइफ में ना कुछ एक्स्ट्रा मिल जाए तो उसकी खुशी अलग होती है, जैसे चाय के साथ एक्स्ट्रा बिस्किट,
गोलगप्पे के साथ एक्स्ट्रा सूखी पूरी।
आलू पराठा के साथ एक्स्ट्रा मक्खन।
और फरवरी में गवर्नमेंट एस्पिरेंट के प्रिपरेशन के लिए एक एक्स्ट्रा दिन यहाँ सभी govt exam की सुपर कोचिंग पर मिल रहा है अप टू 90% ऑफ। इतना ही नहीं, फाइनल सिलेक्शन होने पर पाइए 100% रिफंड।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव टेस्टबुक सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं एक बार फिर से दोस्तों डेली करंट अफेयर पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे news को कवर जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। तो कहते हैं ना दोस्तों, करेंगे एक नए दिन की शुरुआत एक नए जोश के साथ, जहां पर हम लोग करेंगे करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक जीके के भी सवाल। लेकिन शुरुआत करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड मॉर्निंग, और एक बार जल्दी जल्दी से सभी लोग क्या करेंगे, सेशन को शेयर कर देंगे, जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ सके और हम इस सेशन को जो है आगे बढ़ा सके। यस, पूर्वा, सलोनी, साक्षी कपूर, आशीर्वाद, आर्टिस्ट, थोड़सम, सभी को गुड मॉर्निंग। और चलिए बढ़ते हैं मोटिवेशनल कोट के साथ, और आज का मोटिवेशनल कोट आपके सामने ये रहा। जो भी आप अपने जीवन में करते हैं वह ऐसे करिए कि जैसे दूसरा मौका ही नहीं मिलेगा, और वह काम आप पहली और आखिरी बार कर रहे हैं। ये सोचकर अगर आप करेंगे किसी भी कार्य को तो आप डेफिनेटली उसको पूरा करेंगे, क्योंकि आपको पता होगा कि ये इसके बाद आपको मौका नहीं मिलने वाला है। और आप जो है दोस्तों, अगर मैं बात करूँ एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इसी तरीके से सोच के करिए कि हाँ अब ये जो है आखिरी मौका है, अब मुझे सिलेक्शन चाहिए, तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होगा। और इसलिए हम लोग यहाँ पर डेली मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे। कब मिलते हैं? मंडे टू फ्राइडे सुबह छः बजे से सात बजे, जहाँ पे हम लोग करते हैं डेली करंट अफेयर। क्या करते हैं? Daily current affair. तो आप लोग मेरे साथ यहाँ पे जुड़ सकते हो सोमवार से शुक्रवार डेली करंट अफेयर के लिए, ठीक है, छः से सात बजे। इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे। और दोस्तों आज जो है दोस्तों इतिहास में अगर हम बात करते हैं तो बाबा आमटे जी की जो है दोस्तों डेथ एनिवर्सरी आपको पता होगा, बहुत ही दोस्तों प्रख्यात सामाजिक दोस्तों कार्यकर्ता थे, जो है सोशल रिफॉर्मर थे, जिनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। किससे सम्मानित किया गया है? तो पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। और आपको याद रखना है, इनको पद्म विभूषण जो है 1986 मतलब 1986 में मिला था। कब मिला था? 1986 में इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। किससे? पद्म विभूषण से। क्या नाम है? तो आप कहेंगे बाबा आमटे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे इसी के साथ। और लास्ट क्लास में मैंने एक होमवर्क दिया था। होमवर्क ये था कि which port is set to be developed as the first green port of India, ठीक है, किस बंदरगाह को भारत के पहले हरित बंदरगाह के रूप में विकसित किया गया है, ये आपको होमवर्क दिया गया था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? हल्दिया पोर्ट, जो कि आपको कहां पर देखने को मिलेगा? पश्चिम बंगाल में देखने को मिलेगा। ये दोस्तों है क्या, तो आपको ध्यान रखना है हल्दिया पोर्ट, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे लोगों ने आंसर किया है, लेकिन आप लोगों के बीच में जो आज टॉपर्स ऑफ द डे हैं उनके नाम आपके सामने ये रहा। पहला नाम है ऋषभ पाल जी का, तो कॉन्ग्रेचुलेशन ऋषभ पाल जी, आप लोगों ने बहुत अच्छे से आंसर किया है। आर्टिस्ट आरटी ने बहुत अच्छे से आंसर किया है और बी एम सलातुर रहमान ने बहुत अच्छे से आंसर किया है। तो आप सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत ही अच्छे तरीके से आंसर किया है। You guys are the toppers, ठीक है। तो टॉपर्स ऑफ द डे में जो नाम है ये नाम है, और आप सभी को आंसर करना है इसी तरह से, जिससे दोस्तों आंसर करने से क्या होता है, आपका रिवीजन होता है और आपके आंसर से कहीं ना कहीं जो है दूसरे को भी सीखने को मिलता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते इसी के साथ। और ये दोस्तों अगर आप दोस्तों तैयारी कर रहे हैं रेलवे की क्लासेस, रेलवे के लिए, तो रेलवे की क्लासेस आपके लिए जो है दोस्तों स्टार्ट कर दी गई है यूट्यूब पर, ठीक है। ये डेली होती है, तो आप इन क्लासेस में जुड़ सकते हो। Testbook Railway Channel पे आप लोग जुड़ सकते हो, ठीक है। अगर अभी तक आप नहीं जुड़े हो, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहाँ से जुड़ पाएंगे, या फिर मैं आपको बता दूंगा एट द एंड किस तरीके से आप Testbook Railway पे जुड़ सकते हो। यहाँ पे जो है सारी क्लासेस चलेंगी। सुबह सवा सात बजे जीके की क्लास होगी, ठीक है, जो मैं लेकर आ रहा हूँ, गरिमा मैम रीजनिंग की क्लास, अमन सर जो है जीके साइंस की, मनोज सर जो है दस बजे मैथ्स की, आबिद सर छः बजे जो है शाम को रीजनिंग, ललित सर शाम को सात बजे साइंस, गोपिका मैम रात को ग्यारह बजे रीजनिंग, और फिर उसके बाद मोहित सर आएंगे। तो आप इन क्लासेस में भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और फटाफट से एक बार यस टाइप कर दीजिए, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और आप लोग तैयार हैं यहाँ पे प्रीवियस डे के क्वेश्चन के रिवीजन के लिए, सो that कि हमारे पुराने क्वेश्चन भी याद होते रहे। चलिए यस यस यस। तो पहला question, where was the newly uncovered under water canyon named जो है एरेटोस्थीन्स लोकेटेड? एरेटोस्थीन्स जो है नाम की एक नई खुली पानी के नीचे एक घाटी कहाँ स्थित है? क्या ये near the coast of Greece, near the coast of Cyprus, near the coast of Italy या near the coast of Turkey? यहाँ पे साइप्रस करें थोड़ा सम, शर्मा जी, अंशु, नेहा, अमन, ज्योति, बहुत ही बढ़िया, गुलाम, करेक्ट आंसर यहाँ पे near the coast of Cyprus, ठीक है। अगला question, which bus stand in Odisha is said to be named after the B R Ambedkar? कह रहे दोस्तों ओडिशा में किस बस स्टैंड का नाम जो है बदलकर बी आर अंबेडकर नाम पर रखा गया है? क्या वो बारामुंडा आईएसबीटी है, कटक आईएसबीटी है, पुरी बस टर्मिनल है या फिर संबलपुर बस डिपो है? क्या होगा करेक्ट आंसर?
कह रहे सर होना चाहिए बारामुंडा, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारामुंडा जो है आईएसबीटी का नाम बदलकर बी आर अंबेडकर किया गया है। ये कहाँ पर है? तो आपको भुवनेश्वर मिलेगा, और भुवनेश्वर कहाँ पर है? तो आपको पता है भुवनेश्वर जो है उड़ीसा में है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है who is the author of the book Hindi का जो है गद्य साहित्य और जो है योग के विविध आयाम, recently release by Himachal Pradesh governor. हाल ही में हिमाचल प्रदेश राज्यपाल द्वारा विमोचित पुस्तकों हिंदू का जो है सॉरी हिंदी का गद्य साहित्य और योग जो है विविध आयाम के लेखक कौन है? क्या ये शिव प्रताप शुक्ला है, रामचंद्र तिवारी है, राम प्रसाद मिश्रा, विशाल उपाध्याय? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो लोग ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं रामचंद्र तिवारी, उनका करेक्ट आंसर होगा। जो लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका गलत हो जाएगा, क्योंकि देखिए हमसे पूछा है किसने लिखा है, हिमाचल प्रदेश के गवर्नर नहीं पूछा है। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर पूछता तो हम लोग जरूर शिव प्रताप शुक्ला जी लगाते, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who recently received the uh, Shankar Smriti Award in Kerala for their dedication to spirituality and services? ठीक है, हाल ही में दोस्तों आध्यात्मिक और सेवा के प्रति समर्पण के लिए केरल में शंकर स्मृति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? क्या आयाम आयाम कुदी मनी या फिर चिन्मया प्रसाद जो है संतोखी, ईश्वरी प्रसाद नाम्बुद्री और आचार्य सत्येंद्र दास? सी ऑप्शन कह रहे हैं राज प्रसन्न धीरज, बहुत बढ़िया। जो लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर सी ऑप्शन, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ईश्वरी प्रसाद नाम्बुद्री जो है वो करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है। अगला सवाल, who is set to take over as the army's vice chief on February 15 2024? कह रहे दोस्तों 15 फरवरी 2024 को सेना के उप प्रमुख का जो है दोस्तों पदभार कौन संभालने वाला है? Lieutenant general M V Suchindra Kumar, lieutenant general V K Singh, lieutenant general Upendra Dwivedi और lieutenant general A N Negi. यहाँ पे बहुत बढ़िया नम्रता, वेरी गुड राहुल, प्रियांशी बहुत बढ़िया। जो लोग उपेंद्र द्विवेदी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, द टर्म उल्लास, क्या Ullas recently seen in news is related to dash? हाल ही में दोस्तों समाचारों में देखा गया शब्द जो है उल्लास किससे संबंधित है? National population policy, new India literacy programme, national policy for women और नेशनल हैप्पीनेस इंडेक्स, किससे संबंधित है? यहां पे कह रहे सर होना चाहिए लिटरेसी, लिटरेसी करेक्ट आंसर होगा लिटरेसी प्रोग्राम, ये ध्यान रखिएगा। उल्लास का फुल फॉर्म मैंने आपको बताया था अंडरस्टैंडिंग ऑफ लाइफ लॉन्ग, क्या? Understanding of life long learning all in society, ठीक है, चलिए अगला सवाल, what is the theme of International Day of Zero Tolerance for Female Genital Mutilation 2024? महिला जो है जननांग विकृति के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय शून्य दिवस की थीम क्या है? क्या ये accelerating investment to end FGM, partnership with the men and boys to transform social and gender norms to end female genital mutilation, no time for global, uh, जो है, uh, inaction, uh, unite fund and act to end female genital mutilation, her voice her future. D option, D option कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे डी ऑप्शन होगा, हर वॉइस हर फ्यूचर। ठीक है, अगला है क्या है, who awarded the Aegis in India with the top employer certification for the third consecutive year. कह रहे दोस्तों भारत में इजीस को लगातार जो है, अ, तीसरे वर्ष शीर्ष नियोक्ता प्रमाणन से किसने जो है सम्मानित, किसे सम्मानित किया गया है? Top employers institute, workforce development association, society for human resource management, talent management group. जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, ए ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। कौन सा? ए ऑप्शन। ठीक है, अगला सवाल, who has been appointed as the new country director for India by the Asian Development Bank? ठीक है, एशियाई विकास बैंक द्वारा जो है भारत के लिए नए देश, अ, नए देश निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मियो ओका, तैकियो कोनिशी, एयो हिमारी और नाओमी किमिको। कह रहे सर होना चाहिए मिया ओका, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे मियो ओका जो यहाँ पे करेक्ट आंसर मियो ओका जो है करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ध्यान रखिए। ठीक है, अगला question, to which country did India send humanitarian aid amid a cholera outbreak? हैजा फैलने के बाद जो है भारत ने किस देश को मानवीय सहायता जो है भेजी है? क्या ये जाम्बिया को, जिम्बाब्वे, तंजानिया या फिर युगांडा, किसको भेजा गया है? वेरी गुड, हैजा फैलने के बाद दोस्तों जाम्बिया को जो है हेल्प भेजी गई है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जाम्बिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Zambia is the correct answer. अगला सवाल, Who secured the Greco-Roman title, uh, in the 87 kg category at the National Wrestling Championship 2024? राष्ट्रीय जो है दोस्तों कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में 87 किलोग्राम वर्ग में ग्रीको, कौन सा ग्रीको रोमन खिताब किसने हासिल किया है? ठीक है, क्या वो सूरज वशिष्ठ ने किया है, सुनील कुमार ने, अजीत कुमार ने या नवीन अहलावत ने, किसने किया है? फटाफट बताइए। यहाँ पे कह रहे सर सुनील कुमार, सुनील कुमार, तो जो लोग सुनील कुमार कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाए। क्या हो जाएगा दोस्तों? सुनील कुमार ने जीता है। ठीक है, Who was honored with the Lifetime Achievement Award by Sports Journalist Federation of India and, uh, Delhi Sports Journalist Association? ठीक है, कह रहे हैं Sports Journalist Federation of India और दिल्ली स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? पीटी उषा, एम एस धोनी, दुती चंद और लक्ष्य सेन। किसको?
यहाँ पे सर पीटी उषा, पीटी उषा, तो जो लोग पीटी उषा कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, Who clinched the gold medal in the 55 kg category at the Senior National Wrestling Championship 2024 in Jaipur? कह रहे हैं दोस्तों जयपुर में सीनियर राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में 55 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक किसने जीता है? बबीता कुमारी, साक्षी मलिक, विनेश फोगट और अलका तोमर। किसने जीता है? वेरी गुड, यहाँ पे अंशु पुनिया, शर्मा जी, बहुत बढ़िया, विशाल। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा विनेश फोगट, करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल, on which government is the initiative to enhance the EV Upyog portal with multiple feature based? कह रहे हैं दोस्तों अनेक विशेषताओं के वाले जो है ईवी उपयोग पोर्टल को बढ़ाने की पहल किस सरकार पर आधारित है? Rajasthan government, Maharashtra government, Uttar Pradesh government और केरला गवर्नमेंट। क्या होगा यहाँ पे? वेरी गुड, यहाँ पे ऋषभ, बहुत बढ़िया, स्वाति, एसपी, विमल, अमन, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर यहाँ पे उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट हो जाएगा। अगला जो है, Who kicked off the first BIMSTEC Aquatic Championship 2024 in New Delhi? नई दिल्ली में पहली बिम्स्टेक जो है एक्वेटिक चैंपियनशिप 2024 की शुरुआत किसने की है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, अनुराग सिंह ठाकुर, सर्बानंद सोनोवाल और राजनाथ सिंह। कौन हो जाएंगे दोस्तों? अनुराग सिंह ठाकुर। अनुराग सिंह ठाकुर जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, उनका करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल, which organisation hosted the inaugural edition of the the Great India Board Reboot Road Show 2024 in Mumbai? किस संगठन ने मुंबई में the Great Indian Board Reboot Road Show 2024 के उद्घाटन संस्करण की मेजबानी की है? Indian Institute of Corporate Affair, National Stock Exchange of India, Bombay Stock Exchange of India या Security and Exchange Board of India. कह रहे सर आईआईसीए होना चाहिए, Indian Institute of Corporate Affair, तो करेक्ट आंसर यहां पर आईआईसीए हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। अगला question, what was the occasion for the inauguration ceremony attended by the Prime Minister Narendra Modi in Goa on February 24? फरवरी 2024 को गोवा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आयोजित उद्घाटन समारोह का अवसर क्या था? Launch of a new oil drill drilling project, inauguration of the integrated sea survival training centre, opening of a new airport terminal और announcement of a new tourism initiative. Survival training centre कह रहे हैं, तो जो लोग सर्वाइवल ट्रेनिंग सेंटर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला question, what is the theme National Black HIV Awareness Day 2024 है? दोस्तों यहाँ पे राष्ट्रीय ब्लैक एचआईवी एड्स जागरूकता दिवस 2024 का विषय क्या है?
Rise up against HIV AIDS, breaking the silence, ending HIV stigma, engage, educate, empower, uniting to end HIV AIDS black communities, फिर उसके बाद ब्रिजिंग जो है communities, fighting HIV together for better future. C option, C option कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है। चलिए अगला सवाल, which state government has initiated a drug free campaign in February 2024? फरवरी 2024 में किस राज्य सरकार ने नशा मुक्त अभियान शुरू किया है? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। उत्तराखंड, उत्तराखंड कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे उत्तराखंड हो जाएगा, ठीक है, Uttarakhand is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, which state government recently appointed Rajendra Prasad Gupta as advocate general? कह रहे हैं दोस्तों किस राज्य सरकार ने जो है अभी हाल ही में राजेंद्र प्रसाद गुप्ता जी को महाधिवक्ता नियुक्त किया है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार और गुजरात। किसने किया है? राजस्थान, राजस्थान, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएंगे राजस्थान भाई, ठीक है। चलिए अगला question, where is the sixth world government summit being held in February 2024? कह रहे हैं फरवरी 2024 में छठा विश्व सरकार शिखर सम्मेलन कहां आयोजित किया जा रहा है? दुबई यूएई या फिर डोर्टमंड जर्मनी, मैरीलैंड यूएस और Riyadh Saudi Arabia. Dubai, Dubai कह रहे हैं, तो जो लोग दुबई कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा दुबई यूएई में होगा दोस्तों छठवां विश्व जो है सरकार समिट, याद रखेगा। अगला जो है, where is the Bapu tower dedicated to Mahatma Gandhi located in Bihar? कह रहे दोस्तों महात्मा गांधी को समर्पित जो है बापू टावर बिहार में कहाँ स्थित है? गया में, मुजफ्फरपुर, पटना और दरभंगा में। कहां पर है? पटना, वेरी गुड शेखर, राजेश बहुत ही बढ़िया, राजेंद्र, ज्योति बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर यहाँ पे पटना हो जाएगा, ठीक है। अगला question, which country has declared a health emergency due to a surge in dengue fever cases in February 2024? फरवरी 2024 में डेंगू बुखार के मामलों की वृद्धि के कारण जो है किस देश ने स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया है? पेरू, ब्राजील, बोलीविया और उरुग्वे। किसने किया है? ब्राजील, ब्राजील कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? Brazil is the correct answer, ठीक है। अगला question, which city in Uttar Pradesh receive the centre's water warrior award for its effort in waste water treatment and reuse? Uttar Pradesh के किस शहर को जो है अपशिष्ट जल उपचार और पुनः उपयोग में अपने प्रयासों के लिए केंद्र का जो है जल योद्धा पुरस्कार मिला है? लखनऊ, कानपुर, नोएडा और गाजियाबाद। क्या होगा? नोएडा कह रहे हैं यहाँ पे पुनिया, बहुत बढ़िया, नवीन, आ, ठीक है, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों नोएडा, ठीक है। अगला question, Ahmad Awad bin Mubarak has been appointed as the prime minister of which country? कह रहे हैं दोस्तों अहमद जो है अवध बिन मुबारक को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? जाम्बिया, सूडान, जिम्बाब्वे और यमन। क्या होगा?
यमन, यमन जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, Yemen is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, which ministry has organise the Divya Kala Mela event in Agartala Tripura. किस मंत्रालय ने अगरतला त्रिपुरा में जो है दिव्य कला मेला कार्यक्रम का आयोजन किया है? ठीक है, ministry of culture, ministry of social justice and empowerment, ministry of commerce and industry और मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। यहाँ पे क्या sir B option, B option, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? B option, ministry of social justice and empowerment correct होगा। अगला क्वेश्चन है, consider the following statement regarding TomTom traffic index 2023। Statement 1 कह रहे हैं London had the slowest traffic in 2023। Statement 2, Bengaluru and Pune were among the 10 worst for traffic in 2023। कौन सा सही है आपको बताना है। वन ओनली, टू ओनली, दोनों सही है या फिर इनमें से कोई नहीं। कह रहे सर इनमें से कोई सही नहीं है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा इनमें से कोई भी सही नहीं है। तो दोस्तों ये थे हमारे प्रीवियस डे का क्वेश्चन जिसका भी हम लोगों ने रिवीजन किया है। अब हम लोग देखेंगे top 5 news of the day, मतलब दिन के वो 5 मुख्य समाचार जो कि परीक्षा के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही और आपको पता होना चाहिए कि आपके आसपास क्या चल रहा है। तो एक एक पॉइंट के साथ बढ़ते हैं और पहला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा। पहला पॉइंट क्या कह रहा है, देखिए यूनियन कल्चर मिनिस्टर जो है जी किशन रेड्डी, कौन है? Union culture minister G Kishan Reddy. उन्होंने दोस्तों अभी शिलालेख, मतलब यहाँ पे अगर हम बात करें फाउंडेशन रखा है किसका, डिजिटल म्यूजियम का। कहाँ पे रखा है? तो सलार म्यूजियम में रखा है, जो कि कहाँ पर है? हैदराबाद में है। कहाँ पर है? हैदराबाद में, याद रखिएगा। तो जी किशन रेड्डी जो है इन्होंने फाउंडेशन रखा है किसका, डिजिटल म्यूजियम का, और ये कहाँ पे रखा है? सलारजंग म्यूजियम में। कहाँ पर है ये? हैदराबाद में है। और ये क्यों रखा गया है? तो प्रिजर्विंग 1 लाख एंशिएंट राइटिंग्स, ठीक है दोस्तों, जो 1 लाख राइटिंग्स है, मतलब लिखित चीजें हैं, उसको जो है दोस्तों संरक्षित करने के लिए डिजिटल म्यूजियम को जो है यहाँ पे बनाया जा रहा है, मतलब यहाँ पे उनकी शिलालेख रखी जा रही है, ठीक है। और ये कहाँ पे रखी जा रही है? तो सलारजंग म्यूजियम हैदराबाद में। किसके द्वारा? तो जी किशन रेड्डी जी के द्वारा, जो कि यूनियन कल्चर मिनिस्टर है। आगे बात करते हैं अगला जो है, चाइना ने दोस्तों अभी हाल ही में, चाइना ने हाल ही में लॉन्च किया है जिलोंग 3 रॉकेट, ठीक है। कौन सा रॉकेट? तो जिलोंग। आपसे पूछा जाएगा जिलोंग 3 रॉकेट जो है किसने लॉन्च किया है, तो आप कहोगे चाइना ने लॉन्च किया है, as reported by the Chinese state media. Chinese state media ने जैसा कि बताया है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो है कर्ट कैम्बेल, क्या नाम है इनका? कर्ट कैम्बेल जो है दोस्तों उनको कंफर्म कर दिया गया है deputy secretary of state for the United State, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इनको क्या बना दिया गया है? तो डिप्यूटी सेक्रेटरी बना दिया गया है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो आपसे पूछा जाएगा कि यूनाइटेड स्टेट का हाल ही में जो है डिप्यूटी सेक्रेटरी किसे कंफर्म किया गया है, तो आप क्या कहेंगे? नाम है कर्ट कैम्बेल, ठीक है, क्या नाम है? कर्ट कैम्बेल। अगला जो है पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए किलकारी, किलकारी प्रोग्राम जो है लॉन्च किया गया है Gujarat and Maharashtra as a part of the डिजिटल हेल्थ इंडिया प्रोग्राम, ठीक है। तो किलकारी जो है दोस्तों एक प्रोग्राम है जो कि लॉन्च किया गया है गुजरात और महाराष्ट्र में। ये किसके अंतर्गत किया गया है, किस पार्ट के अंतर्गत? तो डिजिटल हेल्थ इंडिया प्रोग्राम के अंतर्गत लॉन्च किया गया है। तो आपसे पूछा जाएगा किलकारी कहाँ पे लॉन्च किया गया है, तो गुजरात एंड महाराष्ट्र, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट बढ़ते हैं। अगला पॉइंट आपके लिए ये रहा। देखिए दोस्तों ओल्झास बेक, यहाँ पे ओल्झास बेक्तनोव, क्या नाम है इनका? ओल्झास बेक्तनोव, जिनको दोस्तों प्रधानमंत्री बनाया गया है कजाकिस्तान का, जो कि अभी हाल ही में बने हैं। फरवरी 2024 में जो है दोस्तों ओल्झास बेक्तनोव इन प्रधानमंत्री बन गए हैं कजाकिस्तान के। ये आपको ध्यान रखना है, कहाँ के बन गए हैं? तो कजाकिस्तान के प्रधानमंत्री बन गए हैं, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अभी हमने top five news of the day देखा है। अब हम देखेंगे इंपॉर्टेंट हेडलाइन। हेडलाइन आप लोगों ने देखा होगा अखबारों में बोल्ड में, और दोस्तों ये टॉप पर मेंशन होते हैं और इनसे सवाल पूछे जाते हैं ssc, रेलवे और डिफेंस जैसे एग्जाम में। तो चलिए एक एक दोस्तों हेडलाइन के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे और डिटेल में देखते हुए चलेंगे, ठीक है। और इन्हीं हेडलाइन पर हम लोग लास्ट में क्विज करेंगे, तो बारीकी से देखिएगा एक एक हेडलाइन को। पहला हेडलाइन साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, ठीक है। पहला हेडलाइन क्या कह रहा है, देखिए अभी हम लोगों ने बात की थी, चीनी राज्य मीडिया ने अभी बताया है, उन्होंने एक रिपोर्ट के अनुसार जो है बताया है कि चीन ने हाल ही में दोस्तों एक रॉकेट लॉन्च किया जिसका नाम है जिलोंग थ्री। क्या नाम है? जिलोंग थ्री रॉकेट का नाम है, जो कि चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया है। रॉकेट को जो है दोस्तों ये चाइना के द्वारा विकसित किया गया है, मतलब पूरी तरीके से डेवलप जो है ये चाइना ने किया है। और जो है दोस्तों एक स्वामित्व वाले लॉन्च वाहन निर्माता की वाणिज्यिक शाखा है और इसे जो है दक्षिणी गुआंगडोंग प्रांत के तट पर जो है एक तैरती बजरे से लॉन्च किया गया था। कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो गुआंगडोंग प्रांत से लॉन्च किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए तो आप याद रखिएगा जिलोंग थ्री रॉकेट जो है ये किस जो है देश ने लॉन्च किया है, तो याद रखना है चाइना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है दोस्तों एक और साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जो है आपका न्यूज़ है। नासा जो है, नासा ने हाल ही में संभावित रहने योग्य स्थितियों वाले एक एक्सोप्लैनेट की खोज की है। मतलब दोस्तों एक ऐसे प्लैनेट की खोज की है जहां पर रहने की संभावनाएं हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, जहां पर रहा जा सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। और ऐसे प्लैनेट को हम लोग कहते हैं एक्सोप्लैनेट, ठीक है, जो रहने योग्य क्षेत्र के भीतर परिक्रमा कर रहा है। इस एक्सोप्लैनेट का नाम ध्यान सुनिएगा, इसका नाम जो है T zero I seven seven hundred fifteen B. क्या नाम है इसका? तो इसका नाम है T zero I seven hundred fifteen B इसका नाम है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा हाल ही में नासा ने जो है दोस्तों एक प्लेनेट की खोज की जहां पे दोस्तों रहने योग्य क्षेत्र के भीतर के अंतर्गत आ रहा है, तो इस एक्सोप्लैनेट का नाम क्या है? तो आप कहोगे T O I seven hundred fifteen B, ठीक है। और यह पृथ्वी से लगभग एक सौ सैंतीस, कितना, लगभग 137 प्रकाश वर्ष मतलब लाइट ईयर दूर है, ठीक है। कितना? 137 लाइट ईयर ये पृथ्वी से दूर है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ये दोस्तों पृथ्वी से बड़ा है लगभग दोस्तों अगर मैं बात करूं तो डेढ़ गुना दोस्तों ये बड़ा है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, डेढ़ गुना ये बड़ा है, ठीक है। चलिए तो याद रखिएगा नासा ने जो है दोस्तों एक एक्सोप्लैनेट को खोजा है जो कि दोस्तों रहने योग्य क्षेत्र के अंतर्गत आ रहा है, जिसका नाम है T zero I seven hundred fifteen B, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला हेडलाइन जो है नेशनल अफेयर से है, ठीक है, राष्ट्रीय समाचार। देखिए केंद्रीय संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी जो है, जी किशन रेड्डी, उन्होंने हैदराबाद के जो है सालार जंग संग्रहालय में जो है डिजिटल एक लाख दोस्तों वहां पर एक लाख जो प्राचीन राइटिंग्स थी, मतलब लेख जो थे उनको संरक्षित रखने के लिए और या संरक्षित करते हुए जो है उन्होंने यहाँ पे डिजिटल संग्रहालय की आधारशिला रखी है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, आधारशिला, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। फाउंडेशन रखा है किसने? जी किशन रेड्डी ने। कहाँ पे रखा है? तो सालार जंग संग्रहालय मतलब सालार जंग म्यूजियम में, जो कि कहाँ पर देखने को मिलेगा? हैदराबाद में, ठीक है। भारत के डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय की स्थापना भारत साझा शिलालेख भंडार पहल के साथ जुड़ी हुई है, ठीक है। और केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा जो है घोषित भारत श्री का जो है लक्ष्य एक लाख प्राचीन शिलालेखों को जो है डिजिटल बनाना है। जो भी शिलालेख है, इंस्क्रिप्शंस है, उनको डिजिटल बनाना है। अभी कैसा होता है, सब कुछ लिखा गया है, ठीक है, अब उनको क्या करेंगे, डिजिटल फॉर्म में रखा जाएगा, जिससे दोस्तों वो संरक्षित रह सके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है अंतर्राष्ट्रीय समाचार इंटरनेशनल अफेयर से है। ईरान जो है, ईरान ने भारतीय पर्यटकों के लिए पंद्रह दिन का वीजा मुक्ति जो है नीति की घोषणा की है। मतलब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, वीजा फ्री पॉलिसी लेकर आ रही है कौन, तो ईरान लेकर आ रही है, जहां पे पंद्रह दिन के लिए वीजा फ्री पॉलिसी रहेगी फॉर जो है इंडियन टूरिस्ट, ठीक है। ये दोस्तों एक बहुत बड़ी बात है, ये ध्यान रखिएगा। और चार फरवरी 2024 से प्रभावी वीजा छूट, मतलब ये चार फरवरी से शुरू हो चुका है। पर्यटन और संस्कृति आदान प्रदान को बढ़ावा देने के उद्देश्य से एक व्यापक पहल की हिस्सा है। इस नीति के तहत पर्यटन उद्देश्यों के लिए हवाई मार्ग से ईरान पहुंचने वाले भारतीय जो है नागरिक हर छह महीने में एक बार बिना वीजा के प्रवेश कर सकते हैं, जिसमें प्रति यात्रा अधिकतम पंद्रह दिन रुकना होता है, ठीक है, पंद्रह दिन। तो अब जैसे मान लीजिए कि आप ईरान जा रहे हो, ठीक है, तो अगर छः महीने के बाद जा रहे हो तो, या फिर दोस्तों अगर साल भर में जा रहे हो तो आप यहाँ पे जो है फ्री वीज़ा एक बार ले सकते हो, लेकिन आपको ईरान में पंद्रह दिन रहना पड़ेगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो ईरान ने जो है दोस्तों भारतीय पर्यटकों के लिए पंद्रह दिन की जो है वीज़ा मुक्त नीति की घोषणा कर दी है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला जो है समिट एंड कॉन्फ्रेंस है, तो अंतर्राष्ट्रीय जल सम्मेलन 2024 या 2024 अभी हाल ही में दोस्तों इंटरनेशनल वाटर कॉन्क्लेव 2024 हुआ है, उसकी प्रस्तावना जो है शिलांग में संपन्न हुई है। कहाँ पे? शिलोंग में। कहाँ पे? तो शिलांग में हुई है, ये आपको ध्यान रखना है। शिलोंग कहाँ पर है? तो मेघालय, मेघालय की राजधानी है शिलोंग, तो वहां पर अभी हुआ है अंतर्राष्ट्रीय जल सम्मेलन 2024। और इस कार्यक्रम में जो है दोस्तों जो है जितनी भी कमी है या प्रदूषण है और जलवायु परिवर्तन जो है सहित पानी से संबंधित चुनौतियों के लिए सामूहिक प्रतिक्रिया की आवश्यकता पर प्रकाश डाला गया है, ठीक है। मतलब किस तरीके से हमारे हमारे जो वाटर है वो पॉल्यूट हो रहा है, ठीक है, या फिर दोस्तों हमारे जो क्लाइमेट चेंजेस देखने को मिल रहे हैं या फिर कोई भी कमी आ रही है, ठीक है, तो उसको हाईलाइट करने के लिए इस जो है दोस्तों सम्मेलन को किया गया है, इस कॉन्क्लेव को किया गया है, ठीक है। चलिए अगला अपॉइंटमेंट से है, तो टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड की जो सहायक कंपनी है टाटा डिजिटल ने नवीन जो है ताहिलियानी, किसको? नवीन तहिलियानी जो है उनको अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। मतलब चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया है। किसको? नवीन तहिलियानी को। किसका? डाटा सॉरी टाटा डिजिटल का, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखेंगे तो आपको याद रखना है जो है Tata Digital, a subsidiary of Tata Sons Private Limited, has appointed Naveen Tahiliani as its new chief executive officer and managing director. Tahiliani जो है वर्तमान में Tata AIA life insurance company limited के सीईओ और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यरत हैं। वित्तीय सेवा क्षेत्र में अपने व्यापक अनुभव और भारतीय उपभोक्ता परिदृश्य की जो है समझ के लिए जाने जाते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए नाम क्या है? नवीन तहिलियानी, ठीक है। अच्छा, अपॉइंटमेंट दूसरा जो है दोस्तों कर्ट कैम्बेल, कर्ट कैम्बेल को जो है संयुक्त राज्य अमेरिका मतलब यूएसए के नए उप जो है विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। मतलब यहाँ पे याद रखना है कि जो डिप्यूटी सेक्रेटरी है वो कौन बने हैं न्यू डिप्यूटी सेक्रेटरी, तो बने हैं कर्ट कैम्बेल, कहाँ के? यूएसए के, ठीक है। यह पुष्टि अमेरिका सीनेट ने बानवे पाँच के स्पष्ट बहुमत के साथ जो है द्विदलीय वोट के माध्यम से हुई थी और कैम्बेल को यूएस एशिया संबंधों में जो है गहरा अनुभव बताया गया है जो उन्हें इस पद के लिए उपयुक्त बनाता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले हेडलाइन पर। अगला हेडलाइन स्पोर्ट्स से है। तो देखिए तेलंगाना जो है फुटबॉल एसोसिएशन, ठीक है, तेलंगाना फुटबॉल एसोसिएशन ने भारत और कुवैत के बीच फीफा विश्व कप क्वालिफायर की मेजबानी के लिए मंजूरी हासिल कर ली है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा तेलंगाना फुटबॉल एसोसिएशन जो है वो भारत और कुवैत के बीच जो है फीफा विश्व कप क्वालिफायर की मैच के लिए मंजूरी हासिल की है।
यह छह मैच जो है 6 जून को हैदराबाद में होने वाला है, जो टीएफए मतलब तेलंगाना फुटबॉल एसोसिएशन के लिए एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, फीफा का क्वालिफायर करा रहे हैं तो ये दोस्तों ऑब्वियस सी बात है माइलस्टोन है टीएफए के लिए। और टीएफए के अध्यक्ष जो है वो है डॉक्टर के टी माही, ठीक है, उन्होंने कार्यक्रम की मेजबानी की ये घोषणा की है। तो दोस्तों अभी फीफा क्वालिफायर होगा वो इंडिया और कुवैत के बीच में होगा और इसके लिए जो है दोस्तों यहाँ पे टीएफए ने जो है मंजूरी प्राप्त कर ली है। और कहाँ पर होगा, यह हैदराबाद में होगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे आगे बढ़ते हैं। अगला जो है ये नेशनल अफेयर्स है, राष्ट्रीय समाचार। तो केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री जो है डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उन्होंने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मतलब नेशनल साइंस डे 2024 की थीम जो है विकसित, क्या विकसित भारत के लिए स्वदेशी प्रौद्योगिकी का अनावरण किया है। ध्यान से सुनिएगा, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी जो है उन्होंने जो कि union minister of state science and technology, उन्होंने अनवील किया है theme for the national science. अगर हम बात करते हैं national science day 2024 as indigenous technology for Viksit Bharat, ठीक है। अच्छा, यह विषय जो है सामाजिक चुनौती से निपटने के लिए घरेलू समाधानों के महत्व पर प्रकाश डालते हुए विज्ञान और प्रौद्योगिकी अगर हम बात करें नवाचार और आत्मनिर्भरता के लिए प्रति भारत की प्रतिबद्धता पर जोर देता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो थीम क्या है नेशनल साइंस डे की, तो आप याद रखेंगे इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी फॉर विकसित भारत, ठीक है। और ये किसके द्वारा जो है दोस्तों शुरू किया जा रहा है, तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी के द्वारा। अगला जो है दोस्तों बिजनेस एंड इकोनॉमी से है। फिच का अनुमान है कि जो वित्त वर्ष 2025 है उसमें भारत का राजकोषीय घाटा मतलब फिस्कल डेफिसिट जो होगा सकल घरेलू उत्पाद का 5.4% होगा। ये ध्यान रखिए कितना होगा, 5.4% होगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है, पहुंच जाएगा। और जो सरकार के 5.1% के लक्ष्य से अधिक है, ठीक है। सरकार ने अभी देखिए बजट जब आया था इंटरिम बजट, तो उन्होंने कहा था हमारा टारगेट जो रहेगा वो फिस्कल डिफिसिट रहेगा 5.1% ऑफ द जीडीपी। लेकिन जो है दोस्तों यहाँ पर बता कितना रहे हैं दोस्तों, जो फिच के द्वारा बताया गया रहा है कि वो 5.4% रहेगा, ये ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो सरकार ने यह भी डिसाइड किया था कि आगे चलकर जो है हम लोग क्या करेंगे, इसको 4.5% के नीचे ले आएंगे फिस्कल डेफिसिट को, ले कब 2026-27 तक, ठीक है। तो अब देखते हैं आ पाता है कि नहीं आ पाता है। वित्त वर्ष 2024 के घाटे का लक्ष्य जो है 5.9% से 5.8% करने के सरकार के समायोजन को फिच द्वारा मामूली माना जाता है, ठीक है। और वित्त वर्ष में 4.5% घाटे के लक्ष्य तक पहुंचने के लिए वित्त वर्ष 2025 के घाटे के लक्ष्य को प्राप्त करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम लोगों ने टारगेट किया कि 2026 में 4.5% के नीचे लेकर आएंगे और अगर उसको हासिल करना है तो आपको 2025 का जो हम लोगों ने टारगेट रखा था उसको अचीव करना पड़ेगा, ठीक है, तभी यहां पर हो पाएगा। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है दोस्तों यहां पर पॉइंट ये रहा, ठीक है, नेशनल अफेयर से है, राष्ट्रीय समाचार से है, डिजिटल हेल्थ इंडिया कार्यक्रम, क्या है, डिजिटल हेल्थ इंडिया कार्यक्रम के हिस्से के रूप में किलकारी, क्या नाम है, किलकारी कार्यक्रम गुजरात और जो है महाराष्ट्र में शुरू किया गया। कहां पे शुरू किया गया है? गुजरात और महाराष्ट्र में शुरू किया गया, ठीक है। किलकारी जो है एक केंद्रीकृत जो है इंटर इंटरैक्टिव जो है वॉइस रिस्पांस आधारित मोबाइल स्वास्थ्य सेवा है जो लाभार्थियों के मोबाइल फोन पर जो है गर्भावस्था, प्रसव और बच्चे की देखभाल के बारे में मुफ्त साप्ताहिक समय उपयुक्त ऑडियो विजुअल संदेश भेजती है। देखिए इसके अंतर्गत क्या होता है कि जो दो भी पेशेंट होगा, जो भी दोस्तों यहाँ पे जो सर साउंड स्लो आ रही है दोस्तों, वॉइस इशू आ रहा है क्या, एक बार बता दीजिए, फटाफट से बता दीजिए, वॉइस इशू आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है, no sir, no sir, okay, no no no, ठीक है, चलिए ठीक है। तो उसके बाद हम लोग क्या कह रहे थे, इस मोबाइल ऐप में क्या होगा कि उनके पास सारी जो है इन्फॉर्मेशन आती रहेगी बीच बीच में, ठीक है, और जो या तो वीकली आ रही होगी, ठीक है, और ये ऑडियो के फॉर्म में आ रहा होगा कि भाई क्या हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो इसका नाम है किलकारी, ठीक है, किलकारी प्रोग्राम लॉन्च की गई है गुजरात और महाराष्ट्र में, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो है सबमिट एंड ऑनर से है, नई दिल्ली ड्रोन के जो है आतंकवादी शोषण से निपटने के लिए पहली बार ईयू भारत गोलमेज सम्मेलन की मेजबानी कर रही है, ठीक है, ध्यान रखिए कौन कर रहा है, तो भारत गोलमेज की सम्मान यहाँ पे सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है। तो गोलमेज सम्मेलन का उद्देश्य क्या है, चरमपंथियों और गैर राज्य अभिनेताओं द्वारा मानव रहित हवाई प्रणालियों के उपयोग से जुड़े जो है खतरों की सीमा को संबोधित करना है। मतलब जो भी दोस्तों यहाँ पे एयर जो हमारे पास एक होता है ना, कहते हैं कि खतरा रहता है, ठीक है, थ्रेट रहता है, उससे जुड़ी जो भी दोस्तों यहाँ पे खतरे हैं उनको जो है संबोधित करना है कि किस तरीके से उसको टैकल किया जा सकता है। ये पहल जो है EU project enhancing security cooperation and and with the Asia के तहत ईयू और भारत के बीच चल रही आतंकवाद विरोधी गतिविधियों का एक हिस्सा है, ठीक है। तो इसकी मेजबानी कौन कर रहा है, तो आपको ध्यान रखना है ईयू भारत गोलमेज सम्मेलन की मेजबानी कर रही है, ठीक है।
अगला अपॉइंटमेंट से है तो देखिए ओल्जास बेक्टेनोव, कौन? ओल्जास बेक्टेनोव जो है उनको फरवरी 2024 तक जो है तजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। Sorry Kazakhstan, not Tajikistan, it's Kazakhstan. Kazakhstan के जो है नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है ओल्जास बैक्टनोव को, ठीक है। उनकी नियुक्ति जो है पिछले वर्ष अप्रैल से राष्ट्रपति के कार्यकारी कार्यकाल जो है कार्यालय में प्रमुख के रूप में जो है उनकी पिछली भूमिका के बाद हुई है। और निर, यहाँ पे निव निवर्तमान प्रधानमंत्री जो है अली खान इस्माइलोव ने इस्तीफा दे दिया है। तो अभी दोस्तों जो कजाकिस्तान के प्रेजेंट थे अभी क्या बोलते हैं प्रधानमंत्री अली खान इस्माइलोव, उन्होंने जो है रेजिग्नेशन दे दिया है। और अब जो है दोस्तों नए आ गए हैं प्रधानमंत्री जिनका नाम है ओल्जास बेक्टेनोव, ठीक है, कहाँ के? कजाकिस्तान के प्रधानमंत्री। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट हेडलाइन, लेकिन इन हेडलाइन पर किस प्रकार से पूछा जाएगा सवाल उसको करेंगे हम लोग क्विज के फॉर्म में। लेकिन उससे पहले सभी लोग बताएंगे how is the जोश। अगर हाई है तो फटाफट से यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि आप लोगों ने हेडलाइन जो है बारीकी से देखा है। अब आप क्विज के लिए तैयार हैं फटाफट से, और जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे। तो यस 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 आ चुका है और पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। विच कंट्री, देखिए which country recently launch the Jielong three rocket paving the way for more commercial mission. कह रहे दोस्तों हाल ही में किस देश ने अधिक वाणिज्यिक मिशनों का मार्ग जो है प्रशस्त करते हुए जिलोंग थ्री रॉकेट लॉन्च किया है? North Korea, Japan, South Korea और चाइना। किसने लॉन्च किया है? चाइना। चाइना यहाँ पे कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? चाइना करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे। तो आप देख सकते हो इंडियाज फर्स्ट प्राइवेट बिल्ट जो है रॉकेट लॉन्च, ठीक है, इंडियाज फर्स्ट प्राइवेटली जो है developed rocket Vikram S was successfully launched by the Indian Space Research Organisation, ठीक है, ये याद रखेंगे। From its space port in Sriharikota on Friday, marking the entry of private sector into the country's aerospace, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए भारत का पहला प्राइवेट बिल्ट रॉकेट जो है लॉन्च कर दिया गया है। भारत में निर्मित निजी, दोस्तों अगर हम बात करें निजी कंपनी के द्वारा जो है बनाया गया ये रॉकेट, ठीक है, जिसको लॉन्च किया गया है और इसको लॉन्च किया गया है इसरो के द्वारा। कहाँ से किया गया है? श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया है, ये भी आपको पता होना चाहिए, जिसका नाम है विक्रम एस, ठीक है, विक्रम एस। ये एक्स्ट्रा फैक्ट है आपके लिए, इंडिया के लिए, ठीक है, इंडिया के बारे में। चलिए आगे आगे बात करते हैं। अगला अगला जो है दोस्तों आपके लिए रहा question, which exoplanet has been discovered by NASA with the potential habitable condition. कह रहे नासा द्वारा जो है संभावित रहने योग्य स्थितियों वाले किस एक्सोप्लैनेट की खोज की गई है? T zero I seven hundred fifteen B, Kepler four fifty two B, Proxima A eight A twelve और जो है ट्रैपिस्ट वन ई।
यहाँ पे कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, ए ऑप्शन, तो जो लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा T zero I seven hundred fifteen B is the correct answer, ठीक है। आगे बात करेंगे अगला सवाल, the establishment of India's digital national museum of epigraphy is aligned with which initiative of government of India. कह रहे दोस्तों भारत के जो डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय की स्थापना भारत सरकार की किस पहल के अनुरूप है? ये डिजिटल इंडिया कैंपेन या फिर भारत श्री, प्रगति और स्वयं, क्या होगा करेक्ट आंसर? यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन वन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू होगा दोस्तों, भारत श्री, ठीक है। भारत श्री के तहत जो है दोस्तों ये डिजिटलाइजेशन किया जा रहा है, जो भी दोस्तों शिलालेख है उनको जो है संग्रहित करने के लिए डिजिटल फॉर्म में किया जा रहा है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, याद रखेंगे, बी ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अगला सवाल, Which country recently announced a visa free policy for Indian citizens? कह रहे हैं हाल ही में किस देश ने भारतीय नागरिकों के लिए वीजा मुक्त नीति की घोषणा की है? रशिया ने, ईरान ने, सऊदी अरेबिया ने या फिर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने? किसने किया है? कह रहे सर ईरान, ईरान, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ईरान ने किया है पंद्रह दिन के लिए वीजा मुक्त, ठीक है, यहाँ पे अनाउंसमेंट किया है भारतीय टूरिस्ट के लिए, ठीक है। तो अब देखिए countries that allow visa free entry to Indians, ये दोस्तों कंट्रीज हैं जो कि अलाउ करते हैं भारत को बिना किसी वीजा के, ठीक है। तो वीजा फ्री एंट्री है यहाँ पर भारत की, कहाँ कहाँ पे, यहाँ पर आप जा सकते हो बिना वीजा के, पासपोर्ट होना चाहिए। अंगोला में, बारबाडोस में, भूटान में, डोमिनिका में, एल सल्वाडोर में, फिजी में, Gabon, Gambia, Grenada, Haiti, Jamaica, Kazakhstan, Kiribati, Macau, Mauritius, Micronesia, Nepal, Palestinian, फिर उसका Saint Kitts and Senegal, Saint Vincent जो है त्रिना त्रिनाद, वनतुआ, श्रीलंका, थाईलैंड और मलेशिया। ये सारी जगह जो है दोस्तों भारतीय जा सकते हैं विदाउट वीजा। तो वीजा फ्री एंट्री है यहाँ पे भारत की, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं, तो अपना डेस्टिनेशन चुन लीजिए कहाँ पे बिना फ्री मतलब बिना वीजा के जाना है, है ना। आगे बात करते हैं, अगला जो है दोस्तों सवाल, where did international water conclave 2024 conclude in February 2024? कह रहे फरवरी 2024 में अंतर्राष्ट्रीय जल सम्मेलन 2024 कहाँ संपन्न हुआ? न्यू दिल्ली, कोलकाता, शिलोंग और गुवाहाटी। कहां पर हुआ? शिलोंग, शिलोंग कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? शिलोंग करेक्ट आंसर होगा। शिलोंग कहां पर है? मेघालय में, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है, who has been appointed as the Chief Executive Officer and Managing Director of Tata Digital? ठीक है, टाटा डिजिटल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एन चंद्रशेखरन, मार्क जो है यहाँ पे लिस्टोसेला, मनोज राघवन और नवीन तहिलियानी।
डी ऑप्शन कह रहे हैं राहुल, रंजीत, अब्दुल, श्रेयस, बहुत बढ़िया, शेखर, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर यहाँ पे नवीन तहलियानी करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, Who is appointed as the Deputy Secretary of State for the United States as of February 2024? फरवरी 2024 तक संयुक्त राज्य अमेरिका के उप सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? क्या ये कर्ट कैम्बेल है, डगलस सी आगर्ड है, सैम जो है आंस्टेड है और पीटर अबार्नो है। कर्ट कैम्बेल, कर्ट कैम्बेल जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Who inaugurate two day Bhumi Samvad eight national conference? दो दिवसीय भूमि संवाद आठ राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है? श्री गिरिराज गिरिराज सिंह, श्री भूपेंद्र पटेल, राजनाथ सिंह और अमित शाह। किसने किया है? तो गिरिराज, गिरिराज कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे श्री गिरिराज सिंह करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है। अगला सवाल, Where will the FIFA World Cup qualifier between India and Kuwait be hosted? Bharat और कुवैत के बीच में जो है फीफा विश्व कप क्वालिफायर कहां आयोजित किया जाएगा? क्या ये Telangana football association, Odisha football association, Andhra Pradesh football association और महाराष्ट्र फुटबॉल एसोसिएशन? करेक्ट सर होना चाहिए टीएफए तेलंगाना फुटबॉल एसोसिएशन। जी हाँ, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। और ये जो है दोस्तों कहाँ पर आयोजित होगा तो आपको ध्यान रखना है हैदराबाद, ठीक है। अगला question, what is the theme for National Science Day 2024 in India? Bharat में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2024 का विषय क्या है? क्या ये science for a sustainable future, indigenous technology for Viksit Bharat, science and technology for development, scientific innovation for a better जो है टुमारो। बी ऑप्शन कह रहे हैं, very good B option queen, बहुत बढ़िया, नेहा, नवीन, शशि, रंजीत, पुनिया, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर यहाँ पे indigenous technology for Viksit Bharat correct होगा, ठीक है। अगला सवाल, according to the Fitch prediction in February 2024, what is the estimated fiscal deficit for India in financial year 25? फरवरी 2024 में फिच की जो है भविष्यवाणी के अनुसार वित्त वर्ष 2025 में भारत के जो लिए अनुमानित राजकोषीय घाटा क्या है? 5.1, 5.4, 5.8 और 5.9। कितना है? 5.4 कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? 5.4, जबकि इंडिया ने टारगेट किया था कि इसको 5.1% के नीचे ले आएंगे, ठीक है। और जो है 2026 में हम लोग जो है 4.5% के नीचे ले आएंगे, ठीक है। चलिए आगे, अब देखिए ग्रोथ चार्ट यहाँ पर आप देख सकते हो, ग्रोथ चार्ट प्रोजेक्शन जो है, ठीक है, ईयर ऑन ईयर इकोनॉमिक्स 2023 की रेड कलर में है और 2024 की जो है ब्लू कलर में। जैसे इंडिया की देखोगे तो आप देखोगे 2023 में 6.0 थी, अभी जो है 2024 में 7.0। चाइना जो है 5.4 था पहले, अभी देखिए 5.1 है, ठीक है। इंडोनेशिया पहले 4.7 था, अब 5.1 है। यूरो एरिया जो था 0.9 अब 1.5 है। यूनाइटेड स्टेट 1.6 अब 1 है, ठीक है। फिर उसका 2.7 वर्ल्ड है और 2.9, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ईयर ऑन ईयर का जो है ग्रोथ प्रोजेक्शन देखने को मिल रहा है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगला question, what is the name of the mobile health initiative launched in Gujarat and Maharashtra as part of the digital health India programme. कह रहे दोस्तों डिजिटल हेल्थ प्रोग्राम इंडिया कार्यक्रम के हिस्से के रूप में गुजरात और महाराष्ट्र में शुरू की गई मोबाइल स्वास्थ्य पहल का नाम क्या है? किलकारी प्रोग्राम, कर्तव्य प्रोग्राम, कौशल प्रोग्राम और काव्य प्रोग्राम। क्या नाम है इसका? किलकारी, किलकारी कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? किलकारी प्रोग्राम। क्या हो जाएगा? किलकारी प्रोग्राम करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बात करेंगे अगला सवाल, to combat which emerging threat New Delhi hosting the first ever EU India round table in February 2024। कह रहे दोस्तों किस उभरते खतरे से निपटने के लिए नई दिल्ली फरवरी 2024 में पहली बार ईयू भारत गोलमेज सम्मेलन की मेजबानी कर रही है? Cyber attack, chemical warfare, unmanned aerial vehicle और मैरीटाइम पायरेसी। यहाँ पे कैसा C option, C option correct answer C हो जाएगा, अनमैंड एरियल व्हीकल, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे, who was appointed as the new prime minister of the Kazakhstan. कह रहे हैं फरवरी 2024 में जो है कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? क्या ये नूर सुल्तान नज़रबायेव है, ओलजास बेक्तेनोव या फिर कैसिम जोमार्त तकीव और नुरलन जो है बाल्किम्बेव? कह रहे sir Olzhas Bektenov correct answer होना चाहिए। जी हाँ, ओल्जास जो है Bektenov is the correct answer, ठीक है। आगे बात करते हैं तो दोस्तों ये थे हमारे जो है दोस्तों आज के करंट अफेयर। अब हम लोग यहाँ पर करेंगे mega revision of the day, और mega revision of the day का जो आज टॉपिक है वो है स्पोर्ट्स, ठीक है। तो इसमें आपको पता है हम लोग 10 क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। कितने करते हैं? 10 क्वेश्चन करते हैं रैपिड फायर राउंड, और आपको आंसर करना होता है और लास्ट में बताना होता है क्लास के कि कितने क्वेश्चन आप लोगों ने यहाँ पे सही किए हैं। और कल से दोस्तों, मतलब कल जब दोस्तों नेक्स्ट क्लास आएगी करंट अफेयर की, तो आप लोगों को इसका भी टॉपर्स ऑफ द डे दिखाई देगा कि मतलब इसमें किसने टॉप किया है मेगा रिवीजन में, वो भी आपको यहाँ पे पता चलेगा, क्योंकि आपको बताना है कितने आपने करेक्ट किए हैं at the end of the class, मतलब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। चले तो स्टार्ट करते हैं इस Mega revision of the day को, जहां पर आज टॉपिक कर रहे हैं स्पोर्ट्स। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, How many Indian players are featured in the ICC men's ODI team of the year 2023? कह रहे दोस्तों 2023 के लिए आईसीसी पुरुष जो है one day team of the year में कितने भारतीय खिलाड़ी शामिल हैं? दो, चार, पांच, छह, कितने हैं? यहाँ पे छह कह रहे हैं, कुछ लोग पांच कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? छह प्लेयर शामिल हैं, ये ध्यान रखिएगा, छह प्लेयर, ठीक है। आगे बात करते हैं अगला question, Jannik Sinner beats Daniil Medvedev to claim maiden Grand Slam at Australian Open 2024. He belongs to which country? Jannik Sinner ने जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है 2024 डैनियल मेदवेदेव को हराकर पहला ग्रैंड स्लैम जीता है। वह किस देश से है? इटली, यूनाइटेड किंगडम, डेनमार्क और स्वीडन। कहाँ के हैं ये? इटली, इटली कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा इटली, ठीक है। अगला question, who recently clinched the gold in the 57 kg category at the UWW ranking series in January 2024? हाल ही में जनवरी 2024 में UWW जो है रैंकिंग सीरीज में सत्तावन किलो वर्ग में जो है स्वर्ण पदक किसने जीता है? मिहिर वासवदा, सुशील कुमार, या अमन शेरावत और रवि दाहिया। यहाँ पे कह रहे सर अमन शेरावत होने चाहिए, कुछ लोग सुशील कुमार कह रहे हैं, तो भैया अमन शेरावत करेक्ट आंसर होंगे, ठीक है। अगला question, which of the following player is the winner of the men singles India Open 2024? निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी पुरुष एकल इंडिया ओपन 2024 का विजेता है? Shi Yuqi, Kang Min Hyuk, Seo Seung Jae, Dechapol Puavaranukroh. कह सर होना चाहिए ए ऑप्शन she you की, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे she you की हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। Who was named as the ICC T20 Player of the Year for 2023? 2023 के लिए जो है ICC T20 International Player of the Year के रूप में किसे नामित किया गया है? सूर्य कुमार यादव, शुभमन गिल, ईशान किशन और विराट कोहली। कौन है? S K Y, S K Y सभी लोग कह रहे हैं सूर्य कुमार यादव, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल, Who became the oldest Grand Slam champion with an Australian Open double triumph in 2024? 2024 में ऑस्ट्रेलियन ओपन युगल जीत के साथ जो है सबसे उम्रदराज ग्रैंड स्लैम चैंपियन कौन बना? मैथ्यू एबडेन, साइमोन बोलेली, एंड्रयू वस जो है वावासोरी और रोहन बोपन्ना। यहाँ पे रोहन बोपन्ना, रोहन बोपन्ना कह रहे हैं, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे रोहन बोपन्ना। और इनके साथ कौन पार्टिसिपेट कर रहे थे? तो मैथ्यू एबडेन, ठीक है। अगला question, which of the following is the mascot for the Khelo India winter game 2024? निम्नलिखित में से कौन जो है खेलो इंडिया विंटर गेम 2024 का शुभांकर है? स्नो लेपर्ड, हंगुल, मारखोर और रेड फोर्ट, रेड फॉक्स।
Snow leopard, snow leopard him तेंदुआ जिसको हम लोग कहते हैं, करेक्ट आंसर होगा स्नो लेपर्ड, ठीक है। अगला जो है which team did Real Madrid defeat to secure the Spanish Super Cup. कह रहे रियल मैड्रिड ने स्पेनिश सुपर कप हासिल करने के लिए किस टीम को हराया है? क्या ये एल्टेक जो है एटलेटिको मैड्रिड, बार्सिलोना या फिर सेविला और वेलेंसिया, किसको हराया है? बी ऑप्शन, बी ऑप्शन जो है बार्सिलोना जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। बार्सिलोना को रियल मैड्रिड ने हराया था और जीता स्पेनिश सुपर कप, ठीक है। आगे बात करेंगे which cricketer is set to be awarded the cricketer of the year title at the BCCI award. कह रहे किस क्रिकेटर को बीसीसीआई पुरस्कार, पुरस्कारों में से जो है वर्ष के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर के खिताब में से सम्मानित किया गया? रोहित शर्मा, एम एस धोनी, शुभमन गिल और विराट कोहली। क्या होगा करेक्ट आंसर? यहाँ पे शुभमन गिल, शुभमन गिल कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे शुभमन गिल हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला question, Man Singh clinches Asian Marathon Championship, where did the Asian Marathon Championship 2024 take place? कह रहे दोस्तों मान सिंह ने जो है एशियाई मैराथन चैंपियनशिप जीती। एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 कहाँ आयोजित की गई थी? मुंबई, बीजिंग, हांगकांग और जो है टोक्यो। कहाँ पे हुई थी? हांगकांग कह रहे हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Hong Kong is the correct answer, ठीक है। तो ये था दोस्तों मेगा रिवीजन, और आप लोगों को बताना है कि इन 10 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं, और कल से मतलब आने वाली क्लास जो करंट अफेयर की है उसमें आपको इसका भी टॉपर देखने को मिलेगा, ठीक है, कि कितने लोगों ने कितने करेक्ट किए हैं। और ये दोस्तों रैपिड फायर होता है, और ये जो लेटेस्ट अभी आपकी news होती है टॉपिक वाइज, उसमें हम लोग 10 क्वेश्चन रिवाइज कर रहे होते हैं डेली बेसिस पे। अगर सोचिए हम लोग 10 को 10 क्वेश्चन भी रिवाइज करते रहे डेली बेसिस पे, तो 30 दिन में 300 क्वेश्चन तो आपके ऐसे ही रिवाइज हो जाएंगे करंट अफेयर के, है ना। बहुत बढ़िया। और नॉलेज ऑफ द डे की बात करूं आज के ज्ञान की, तो आज के ज्ञान में हम लोग बात करने हैं वाले हैं टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स। अभी आप जो आया था हाल ही में टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2023, जिसमें यह बताया गया कि London tops the list with the most congested street. जबकि दोस्तों हमें जब हम क्वेश्चन कर रहे थे तो हमें कहा, कहा जा रहा था उसमें क्वेश्चन में कि लंदन में जो है दोस्तों लीस्ट ट्रैफिक है, जबकि दोस्तों ये गलत है, लंदन में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, ठीक है, ये याद रखेंगे। Where it takes an average travel time of 37 minute and 20 second for 10 kilometre. अगर आपको 10 किलोमीटर तक का अगर सफ़र करना है लंदन में तो आपको लगभग जो है 37 मिनट 20 सेकंड लगते हैं ऑन एन एवरेज, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं टू सिटीज इन इंडिया, जो कि बेंगलुरु और Pune were among the 10 Worst for traffic in 2023, 2023 के लिए सबसे खराब अगर मैं बात करता हूं या सबसे ज्यादा खतरनाक जो ट्रैफिक होती है वो हमारे भारत के दो शहरों में बताया गया है, एक तो बेंगलुरु है और दूसरा जो है पुणे, ठीक है। क्या है? बेंगलुरु और पुणे, ठीक है। According to the TomTom report, Bengaluru was in sixth place taking an average of 28 minute and 10 second for 10 kilometre. अगर आपको दोस्तों 10 किलोमीटर का सफ़र करना है बेंगलुरु में आपको, तो आपको लगभग जो है यहाँ पे 28 मिनट 10 सेकंड का समय लगेगा। और जो है पुणे में आपको वही दोस्तों इन्होंने सातवें पोजीशन पे है और इसमें जो है 27 मिनट 50 सेकंड का समय लगेगा। और लंदन में सबसे ज़्यादा समय लगेगा आपको लगभग 38 मिनट का समय लगेगा, ठीक है। 37 मिनट 20 सेकंड है तो लगभग 38 मिनट आपको लगेंगे 10 किलोमीटर का सफ़र तय करने में। जबकि दोस्तों यहाँ पे 10 किलोमीटर में ज़्यादा लगना नहीं चाहिए समय, बट यहाँ पे लगता है बिकॉज ऑफ ट्रैफिक, ठीक है। आप यहाँ पे लिस्ट पे देख सकते हो तो लंदन टॉप पर है, फिर उसके बाद डबलिन है, फिर टोरंटो है, मिलान है, लीमा है, बेंगलुरु है, पुणे है, ठीक है, फिर बुचारेस्ट है। तो ये सिटीज़ के नाम हैं, तो आप ध्यान रखेंगे। तो विश्व में जो है हमारे भारत के दो शहर हैं, बेंगलुरु और पुणे, जो टॉप 10 में आ रहे हैं। मतलब टॉप 10 मतलब यहाँ पे सबसे ज़्यादा ट्रैफिक होती है, ठीक है। तो बेंगलुरु और पुणे में जो है दोस्तों वो समय से निकला करिए, अन्यथा लेट हो जाएंगे, ठीक है। हालांकि तो दोस्तों दिल्ली में भी लेट हो जाते हैं, ठीक है। चलिए तो दोस्तों ये था आज का ज्ञान, जहां पर आज हम लोगों ने देखा है कि टॉमटॉम ट्रैफिक इंडेक्स की रिपोर्ट क्या कहती है ट्रैफिक के बारे में हमारे भारत में और विश्व में, ठीक है। अच्छा, आ, आज का होमवर्क आपके लिए ये रहा, in which year Bengal was reunited, किस वर्ष जो है बंगाल का पुनः एकीकरण हुआ था, ये आपको बताना है, ठीक है। और मैं आपको बताना चाह रहा था दोस्तों कि भैया आप लोग जो कह रहे थे कि सर किस किताब से हम तैयारी करें, बहुत समय से हमें समझ में नहीं आ रहा है, तो टेक्स्ट बुक आपके लिए लेकर आ गया है टेक्स्ट बुक करंट अफेयर 2024 बुक, जहां पर आपको मिलेगी वो सारी चीजें। अब वो कैसे मिलेगी वो मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगा। ये अभी एक झलक है जो बहुत ही जल्द आपके सामने आने वाला है। उसके अलावा मैं दोस्तों आप सभी लोगों से एक क्वेश्चन करना चाहूँगा कि आप लोग, बहुत सारे लोग ssc जीडी का एग्जाम देने जा रहे हैं, तो किन किन लोगों को ssc जीडी के लिए मैं दोस्तों एक पीडीएफ बनवा रहा हूं एक कंपाइल फॉर्म में, जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जा सके। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भर भर के बताइएगा अगर आपको चाहिए है। डेफिनेटली हम उसके लिए जो है यहाँ पे कार्य कर रहे हैं और उसको और तेजी से करके आपके लिए डेफिनेटली लेकर आएंगे, ठीक है। तो अब आपको जो है टेक्स्ट बुक की तरफ से इस प्रकार से जो है दोस्तों आप करंट अफेयर मैगजीन जो है प्राप्त कर पाएंगे, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो डेली क्लासेस होती हैं तो आप मेरी डेली क्लासेस में आ सकते हैं, ठीक है। सुबह छः से सात बजे Daily Current Affairs, सवा सात बजे जो है रेलवे की क्लास होती है तो रेलवे की क्लास में आ सकते हैं, जहां पे हम लोग आरआरबी, एएलपी और जो है दोस्तों एनटीपीसी, आरपीएफ, ग्रुप डी, ये सारे एग्जाम्स को हम लोग जो है यहाँ पे टारगेट कर रहे होते हैं, ठीक है। अभी मास्टर क्लास जो है दोस्तों नहीं हो रही है, बट ये बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। और जो है दोस्तों दोपहर को ssc जीडी की क्लासेस होती है, इनमें आप लोग जुड़ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें, अगर आप दोस्तों पेड कोर्सेज में नहीं जुड़े हैं तो रेलवे के पेड कोर्सेज में जुड़ सकते हैं। और आपको सिर्फ क्या करना है, कूपन कोड यूज करना है गौरव एम, और वहां पे आप लोग जुड़ जाएंगे, ठीक है। और पीडीएफ के लिए आपको जुड़ जाना है टेलीग्राम पे at the rate Gaurav sir Testbook, जहां पे आपको सारे क्लासेस के पीडीएफ मिल जाते हैं जो यूट्यूब सेशन पे होते हैं मेरे, ठीक है, उस पे, और यहाँ पे डिस्कशन भी कर सकते हैं या इस क्यूआर को स्कैन भी करके जुड़ सकते हैं। चलिए मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि किस तरीके से आप लोग न्यू चैनल पे जुड़ सकते हो टेस्टबुक रेलवे पे। अगर आप रेलवे के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो टेस्टबुक ने आपके लिए लॉन्च कर दिया है दोस्तों एक स्पेसिफिक चैनल जिसका नाम है टेस्टबुक रेलवे। और टेस्टबुक रेलवे पे जुड़ने के लिए आप देखिए सुपर कोचिंग ssc रेलवे पे आप हो, ठीक है, ये लाइव क्लास चल रही है आपकी, ठीक है। जैसे ही थोड़ा सा नीचे आओगे तो देखिए टेस्टबुक रेलवे का ऑप्शन है, इस पे जाइए और क्या करिए, यहाँ पे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे दोस्तों आपके अब जो रेलवे की क्लासेस है ना वो बहुत ही जल्दी, अभी तो देखिए मेन चैनल पे चल रही है सुपर कोचिंग ssc पे, ये ट्रांसफर होके जो है किस पे चली जाएगी, ये चली जाएगी टेस्टबुक रेलवे पे, ठीक है। और टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए दोस्तों जो ये लाइव सेशन है इसी में जाएंगे। सबसे पहले तो लाइक और शेयर कर देंगे जिन्होंने नहीं किया है। अब देखिए यहां पर आपको दिया है join our new Testbook railway channel, YouTube channel के लिए दोस्तों इसको क्लिक करिएगा, आप यूट्यूब चैनल पे चले आओगे टेस्टबुक रेलवे के, Join Testbook Railway Telegram. और दोस्तों टेलीग्राम जिन्होंने नहीं ज्वाइन किया टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर डेली आपको जो है क्विजेस कराए जा रहे हैं, आपको पीडीएफ मिल रहे हैं एग्जाम्स के लिए, तो आप यहाँ पर अपनी तैयारी कर सकते हैं। जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे आपके सामने टेलीग्राम वाला पेज ओपन हो जाएगा, उसको जो है दोस्तों वहां पर क्या करिएगा, अपना नंबर एडिट करके जो है दोस्तों वहां पर जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग जुड़ सकते हो। और सुपर कोचिंग पे जुड़ने के लिए आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, SSC super coaching link open करोगे और जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो उस एग्जाम पे चले जाइएगा। किसी भी एग्जाम की अगर आप कर रहे हो तो सेम प्रोसीजर है, ठीक है। आप यहाँ पे जैसे रेलवे कर रहे हो तो रेलवे चले गए, एएलपी कर रहे हो तो एएलपी पे चले गए, या फिर अदर एग्जाम की तो अदर पे चले जाइए। सुपर टीचर देख लीजिए कौन कौन है, डेमो क्लासेस आप उनकी चेक कर लीजिए, नेम पे क्लिक करिए और डेमो क्लासेस देख लीजिए। यहाँ पे अगर आप देखोगे टेस्ट सीरीज क्या क्या मिल रही है, स्टडी नोट्स आपको और प्राइसिंग आप चेक कर सकते हो। तो एक हज़ार उनतालीस रुपये का छः महीने का कोर्स है, इस पर आप लगा करिए कूपन कोड, ठीक है। कूपन कोड क्या है, G A U R A V M. जैसे ही अप्लाई करोगे आप देखोगे यहाँ पे सात सौ सत्ताईस रुपये का ये छः महीने का कोर्स आपको मिल जाएगा, ठीक है।
तो चलिए दोस्तों इस सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त, ठीक है। और अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास आपकी छूटे ना, ठीक है। तो ओ हो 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 समय यहाँ पे होता है समाप्त। मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। जुड़ने के लिए सभी का धन्यवाद। मिलते हैं अगले session. Bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।